banka जिला के Rajoun प्रखंड मुख्यालय स्थित आरटीपीएस काउंटर पर जाति, आवासीय, आय आदि प्रमाण पत्र बनाने में धांधली को लेकर आवेदकों का आक्रोश फूट पड़ा। आवेदन लेने में लेट होने की वजह से गुस्साए आवेदकों ने काउंटर पर गुरुवार को जमकर बवाल मचाया। आवेदन जमा करने आए आवेदकों की भीड़ ने काउंटर के झरोखे के फर्श, दीवार एवं बिजली वायरिंग को क्षतिग्रस्त कर दिया। अभ्यर्थियों का उग्र रूप देखकर काउंटर पर तैनात कर्मियों ने इसकी जानकारी सीओ नीलेश कुमार चौरसिया को दी, जिसके बाद सीओ ने इसकी सूचना पुलिस को दी। जानकारी मिलते ही मौके पर Rajoun पुलिस एसआई सुरेश पंडित दल बल के साथ पहुंचकर मोर्चे को संभाला। इसके बाद मामला शांत हुआ। इस संदर्भ में गुस्साए अभ्यर्थियों ने कहा कि आरटीपीएस काउंटर पर जाति, आवासीय, आय प्रमाण पत्र बनाने के क्रम में भेदभाव करते रहता है। वहीं अन्य अभ्यर्थियों ने बताया कि हम लोग दूर दूर से यहां आते हैं, फिर भी बिना आवेदन जमा किए ही वापस घर लौट जाना पड़ता है। प्राप्त जानकारी के अनुसार आरटीपीएस कर्मियों की शिथिलता के कारण हंगामा और तोड़फोड़ की ऐसी नौबत आई है। amarpur शहर में लगी नो एंट्री का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों के खिलाफ पुलिस ने पूरी तरह कमर कस लिया है, जिसके तहत गुरुवार के दिन थानाध्यक्ष कुमार सन्नी के नेतृत्व में नो एंट्री में प्रवेश करने वाले वाहन चालकों के खिलाफ छापेमारी अभियान चलाते हुए करीब तीन दर्जन ट्रकों हाईवा को पकड़ा गया, जिसके तहत दर्जनों वाहन चालकों से पैंतीस सौ रुपये की दर से जुर्माना राशि की वसूली की गई। नो एंट्री में प्रवेश किए गए वाहनों के चालकों ने जमकर बवाल किया एवं सभी चालक सहायक अवर निरीक्षक बीके तिवारी से उलझ गए। चालकों ने पुलिस पर जबरन जुर्माना वसूली का आरोप लगाया। मौके पर सुपौल के ट्रक चालक रोशन कुमार, कुर्सेला के ट्रक चालक राहुल कुमार, कटिहार के कुंदन कुमार यादव, सिमराही के श्याम कुमार आदि ने बताया कि हम लोग खाली ट्रक लेकर banka जा रहे हैं, सुबह ही जाम में फंस गए हैं। पुलिस के द्वारा हम सभी चालकों पर जबरन नो एंट्री उल्लंघन का आरोप लगाते हुए जुर्माना राशि वसूली जा रही है। वहीं स्थानीय दुकानदारों ने बताया कि सभी ट्रक नौ बजे के बाद मार्केट में प्रवेश किया है। कुछ ट्रक चालक जबरन बैरियर तोड़कर शहर में प्रवेश कर जाते हैं, जिस कारण हम सभी दुकानदारों को रोजाना इसी तरह की जाम से दो चार होना पड़ रहा है। मौके पर थानाध्यक्ष सभी ट्रक चालकों को सख्ती से नो एंट्री का पालन करने का निर्देश देते हुए कहा कि नो एंट्री उल्लंघन करने वाले सभी वाहन चालकों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। हम आपको बताते चले, पूर्व में amarpur विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी सह भाजपा के वरीय नेता डॉक्टर मृणाल शेखर के अथक प्रयास के बाद शहर में नो एंट्री लगाई गई थी, जिसका कुछ माह तक बखूबी से पालन किया गया, लेकिन कुछ माह के बाद स्थिति जस की तस हो गई है। नो एंट्री में वाहन प्रवेश करने के कारण आए दिन शहर में जाम लगी रहती है, जिस कारण राहगीरों के साथ साथ आम दुकानदारों को भी खासी परेशानियों का सामना करना पड़ता है।
banka जिला के amarpur प्रखंड के स्थानीय रेफरल अस्पताल में गुरुवार के दिन प्रधानमंत्री मातृत्व सुरक्षा अभियान के तहत शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में 506 गर्भवती महिलाओं को बीपी, हेपेटाइटिस बी, यूरिन, वजन आदि की जांच करते हुए गर्भवती महिलाओं को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। शिविर में मुख्य रूप से doctor Aarti Thakur, doctor Deepti Sinha, doctor Sudha Kumari, doctor Ashok Kumar Shah, doctor Naval Prasad Shah उपस्थित थे। वहीं दूसरी तरफ शिविर में आई महिलाओं एवं परिजनों के द्वारा खुलेआम सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ाई गई। महिलाएं बिना मास्क पहने ही एक दूसरी महिलाओं से सटकर खड़ी थी। उस पर उमस भरी गर्मी। ऐसे में सवाल यह उठता है कि जब अस्पताल परिसर में ही सोशल डिस्टेंस की धज्जियां उड़ाई जा रही है और आम लोग बिना मास्क लगाए अस्पताल पहुंच रहे हैं तो आम सार्वजनिक स्थल का क्या हाल होगा। अगर जल्दी आम लोग जागरूक होकर सोशल डिस्टेंस का पालन एवं मास्क पहनने की आदत नहीं डालेंगे तो ऐसे में कोरोना संक्रमण फैलने से इनकार नहीं किया जा सकता। शिविर में स्वास्थ्य प्रबंधक Sunil Kumar Chaudhary, ANM Nutan Thakur, Manju Bala Chaudhary, Shobha Devi, data operator Abhishek Kumar Ghosh समेत सभी स्वास्थ्य कर्मी उपस्थित थे। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के कजरा गांव निवासी श्रवण मंडल की पत्नी कविता देवी के खाते में साइबर गिरोह के सदस्यों के द्वारा पचासी सौ रुपये निकासी कर लेने का मामला सामने आया है। मामले को लेकर पीड़ित महिला ने बताया कि 29 जून को मेरे मोबाइल पर मैसेज आया कि मेरे खाते से पचासी सौ रुपये की निकासी हो गई। सूचना मिलते ही मैं डुमरामा गांव स्थित यूको बैंक गई, जहां अपने खाते को अपडेट कराया तो पता चला कि 18 जून को 6 बार मेरे खाते से पचासी सौ रुपये की निकासी की गई है। जिसके बाद महिला ने थाने में लिखित आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है। बकाया मजदूरी की मांग को लेकर amarpur नगर पंचायत के सफाई कर्मियों ने बुधवार के दिन नगर पंचायत कार्यालय के समीप हड़ताल पर बैठ गए। इस दौरान मजदूरों ने एजेंसी एवं अधिकारियों के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। मौके पर सफाई कर्मी जगदीश मेहतर, दिलीप मेहतर, नवल मेहतर, गोविंद मेहतर, धनंजय मेहतर, मिथुन मेहतर, आशीष महाजी, कृष्ण मेहतर, कुंदन मेहतर, विक्रम मेहतर आदि ने बताया कि कोरोना काल में भी हम सफाई कर्मी जान जोखिम में डालकर पूरे नगर पंचायत में साफ सफाई का काम किए हैं। हम लोग जब पूर्व में हड़ताल किए थे तब नगर पंचायत की कार्यपालक पदाधिकारी नीलम श्वेता के द्वारा हम लोगों की मजदूरी बढ़ाकर दो सौ छियासठ रुपये किया गया था, लेकिन ठेकेदार के द्वारा हम लोगों को दो सौ दस रुपये की दर से मजदूरी दिया गया और पंद्रह दिनों की मजदूरी रोक ली गई है। आज जब मजदूर अपना हक के लिए हड़ताल पर गए तो एजेंसी एवं ठेकेदार के द्वारा दूसरे मजदूर बुलाकर कार्य करवाने की बात कह रहे हैं। मौके पर मजदूरों ने कहा कि हम सभी मजदूरों को जब तक दो सौ छियासठ रुपये की दर से मजदूरी का भुगतान नहीं हो जाता तब तक हम लोगों की हड़ताल जारी रहेगी।
banka के Fullidumer प्रखंड सभागार में प्रमुख गौतम प्रकाश की अध्यक्षता में पंचायत समिति की सामान्य बैठक संपन्न हुई, जिसमें मुख्य रूप से विधान पार्षद मनोज यादव उपस्थित थे। बैठक में सामुदायिक चिकित्सा केंद्र एवं प्रखंड भवन का मुद्दा छाया रहा। सामुदायिक चिकित्सा केंद्र को लेकर सदस्यों को प्रमुख एवं प्रखंड चिकित्सा पदाधिकारी संजीव कुमार सिंह ने विस्तार से जानकारी दी। धनकुड़िया मैदान के पास आवश्यकतानुसार जमीन उपलब्ध होने के बाद उक्त केंद्र के निर्माण के प्रस्ताव का उपस्थित मुखिया एवं पंचायत समिति सदस्यों ने ध्वनि मत से अनुमोदन किया। बैठक में विभिन्न पंचायतों में नाला की सफाई नहीं होने से प्रखंडवासियों को हो रही परेशानियों का सवाल पंचायत समिति सदस्य प्रणब कुमार ने उठाया तो तत्काल बीडीओ विकास कुमार ने मुखिया प्रतिनिधियों को नाला सफाई का निर्देश दिया। पंचायत समिति सदस्य शिल्पी कुमारी, मुखिया अजय यादव एवं Chandan कुमार ने जर्जर विद्यालय भवन की मरम्मती का सवाल उठाया। उक्त समस्या के समाधान के लिए की गई आज तक की कार्रवाई की जानकारी आरपी अशोक यादव ने दी। मध्य विद्यालय को उच्च विद्यालय में उत्क्रमित किए गए विद्यालयों की जानकारी आरपी ने दी। बीईओ की अनुपस्थिति पर प्रतिनिधियों ने आक्रोश व्यक्त किया। बीएओ अरुण कुमार ने विभाग के किसानों को सरकारी अनुदान पर मिलने वाली सभी योजनाओं की जानकारी दी। भितिया पंचायत में पाँच वर्षों से मनरेगा योजना का एक भी योजना का क्रियान्वयन नहीं किए जाने का सवाल मुखिया मकवा देवी ने उठाया। बैठक में पीओ अवधेश कुमार जिले की प्रत्येक पंचायत में सरकारी जमीन पर चार यूनिट एवं निजी जमीन पर एक यूनिट पौधारोपण किए जाने की जानकारी दी। बिजली विभाग के जेई वरुण कुमार ने पथड्डा मुखिया संतोष कुमार ने घुसियारा डिमय आदि गांव में खेसर की अनुप्रिया एवं मुखिया चंपा देवी ने खेसर, कौशल कुमार ने मैदान केंदुआर के संजय दास ने चिन्हित स्थलों पर बिजली व्यवस्था दुरुस्त करने की मांग रखी, जिसके बाद जेई ने समस्या के समाधान का भरोसा सदन में दिया। सीडीपीओ मीना कुमारी, बीसीओ ने सदस्यों की समस्या के समाधान का भरोसा दिया। बैठक में उप प्रमुख मनीषा माला, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी सिकंदर प्रसाद सिंह, सीओ नीतीश कुमार, राजस्व पदाधिकारी आरती प्रिया, बीपीआरओ बाल कुमार सिंह, पंचायत समिति सदस्य गीता कुमारी, उषा देवी, राजेश कुमार, योगेंद्र मुर्मू, निभा कुमारी एवं अन्य जनप्रतिनिधि, पंचायत सचिव उपस्थित थे। बैठक का संचालन बीडीओ विकास कुमार ने किया। इसके पूर्व विधान पार्षद को बुके देकर एवं माला पहनाकर प्रतिनिधियों ने सम्मानित संक्षिप्त सम्मान कार्यक्रम का संचालन पंचायत समिति सदस्य कौशल किशोर सिंह ने किया। पार्षद ने प्रतिनिधियों को जनता के प्रति जिम्मेदार रहने के प्रति सचेत किया। उन्होंने सामुदायिक चिकित्सा केंद्र एवं प्रखंड भवन निर्माण में हर स्तर पर सहयोग करने का भरोसा दिया। कहा कि Fullidumer से उन्हें प्यार मिलता रहा, इसलिए इस प्रखंड को सजाने के लिए जो भी कुर्बानी देनी होगी वे चूकेंगे नहीं।
banka जिला के टाउन थाना क्षेत्र अंतर्गत गोलनबाड़ी में एक युवक ने सल्फास की गोली खाकर आत्महत्या कर ली। युवक की पहचान रामदास के 40 वर्षीय पुत्र सुनील दास के रूप में हुई है। युवक बुधवार की शाम को ही अपने घर से निकला था, जो लौट कर वापस नहीं आया। गुरुवार की सुबह गांव में उसका शव बरामद हुआ। इसकी सूचना टाउन थाना को दी गई। मौके पर पहुंचकर टाउन थानाध्यक्ष राजेश कुमार झा ने शव को अपने कब्जे में ले लिया। शव के करीब से सल्फास का डब्बा भी बरामद हुआ है। फिलहाल शव को पोस्टमार्टम कराने के लिए banka सदर अस्पताल भेज दिया गया।